अपने यूट्यूब चैनल railway departmental pariksha में। और आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ परिचालन विभाग से संबंधित 500 प्लस महत्वपूर्ण प्रश्न। तो वीडियो को शुरू से अंत तक देखिए ना बोलेगा। ये video traffic inspector, station master, goods guard, train controller, shunting master, कांटा वाला इत्यादि विभागीय परीक्षा हेतु बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो देर न करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। प्रश्न नंबर वन है, पॉइंट इंडिकेटर सीधे लाइन के लिए सेट हो तो रात में कौन सी बत्ती बताएगा? इसका सही उत्तर है सफ़ेद। सेकंड नंबर प्रश्न है, पॉइंट इंडिकेटर हरी बत्ती बता रहा है तो वह किस लाइन के लिए सेट है? टर्न आउट के लिए। प्रश्न नंबर तीन है, स्टेशन सेक्शन कौन से क्लास के स्टेशन पर होता है? Station section B class station पर होता है। प्रश्न नंबर चार है, जो लाइन सिग्नलों से नियंत्रित होती है उसे कौन सी लाइन कहते हैं? रनिंग लाइन कहते हैं। जो लाइन सिग्नल से नियंत्रित होती है उसे रनिंग लाइन कहते हैं। प्रश्न नंबर पाँच है, आईबीएस कौन से सेक्शन में होता है? आईबीएस डबल लाइन रंगीन बत्ती सेक्शन में होता है। प्रश्न नंबर छः है, दो संकेतीय सिग्नल व्यवस्था वाले स्टेशन पर लाइन क्लियर देने की पर्याप्त दूरी कितनी है? 400 मीटर। प्रश्न नंबर सात है, बहुसंकेतीय सिग्नल व्यवस्था वाले स्टेशन पर सिग्नल ऑफ करने की पर्याप्त दूरी कितनी है? इसका सही उत्तर है 120 मीटर। प्रश्न नंबर आठ है, अनुमोदित विशेष अनुदेश किसके द्वारा जारी किए जाते हैं? इसका सही उत्तर है सीआरएस। इसका फुल फॉर्म होता है रेल संरक्षण आयुक्त। प्रश्न नंबर नौ है, जहां सड़क पर रेलवे लाइन एक दूसरे को समान स्तर पर पार करती हैं उस स्थान को क्या कहते हैं? इसका सही उत्तर है समपार। प्रश्न नंबर दस है, बहुसंकेतीय सिग्नल व्यवस्था वाले स्टेशन पर लाइन क्लियर देने की पर्याप्त दूरी कितनी है? इसका सही उत्तर है 120 मीटर। प्रश्न नंबर ग्यारह है, दो संकेतीय सिग्नल व्यवस्था वाले स्टेशन पर सिग्नल ऑफ करने की पर्याप्त दूरी कितनी है? इसका सही उत्तर है 180 मीटर। प्रश्न नंबर बारह है, पूर्व मध्य रेलवे ईसीआर का मुख्यालय कहाँ है? इसका सही उत्तर है हाजीपुर। प्रश्न नंबर तेरह है, ब्लॉक सेक्शन में तूफान आ जाए तो लोको पायलट गाड़ी को कहाँ खड़ी करेगा? इसका सही उत्तर है सुरक्षित स्थान पर। प्रश्न नंबर चौदह है, एनीमोमीटर किस बात की सूचना देता है? इसका सही उत्तर है हवा के वेग को। प्रश्न नंबर पंद्रह है, जिन स्टेशन पर डबल डिस्टेंस सिग्नल लगा हो वहां डिस्टेंस सिग्नल कुल कितने संकेत प्रदर्शित करता है? इसका सही उत्तर है दो संकेत प्रदर्शित करता है। प्रश्न नंबर सोलह है, कॉलिंग ऑन सिग्नल ऑफ स्थिति में कौन सी पत्ती बताता है? इसका सही उत्तर है पीली। प्रश्न नंबर सत्रह है, कलर लाइट डिस्टेंस सिग्नल की क्या पहचान है? इसका सही उत्तर है पी मार्कर। प्रश्न नंबर अठारह है, शंट सिग्नल कौन से सिग्नल के नीचे नहीं लगाया जा सकता है? इसका सही उत्तर है प्रथम व अंतिम रोक सिग्नल के नीचे नहीं लगाया जा सकता है। प्रश्न नंबर उन्नीस है, चालक को खराब आगमन रोक सिग्नल के लिए पिछले स्टेशन से प्राधिकार प्राप्त होने के बाद चालक उस सिग्नल को अधिकतम कितनी गति से पार करेगा? इसका सही उत्तर है पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटा की गति से पार करेगा। प्रश्न नंबर बीस है, क्या किसी स्टेशन का आउटर सिग्नल फेल हो जाने पर होम को भी फेल माना जाएगा? इसका सही उत्तर है नहीं। प्रश्न नंबर इक्कीस है, खराब आगमन रोक सिग्नल के लिए पिछले स्टेशन से प्राधिकार मिल जाने पर चालक को उस सिग्नल के नीचे कर्मचारी कौन सा हैंड सिग्नल दिखाएगा? इसका सही उत्तर है प्रोसीड हैंड सिग्नल। प्रश्न नंबर बाईस है, रिपीटिंग सिग्नल ऑन स्थिति में कौन सी बत्ती बताता है? पीली बत्ती। प्रश्न नंबर तेईस है, दो संकेतीय signal line B class station पर कम से कम कौन से सिग्नल लगाए जाते हैं? इसका सही उत्तर है आउटर और होम सिग्नल। प्रश्न नंबर चौबीस है, शंट सिग्नल खराब हो जाने पर शंटिंग के दौरान चालक उसे कैसे पार करेगा? इसका सही उत्तर है लिखित सूचना के द्वारा पार करेगा। प्रश्न नंबर पच्चीस है, ब्लॉक सेक्शन लिमिट बोर्ड में रात के समय लाइट किस तरफ जलती हुई दिखाई देती है? इसका सही उत्तर है दोनों तरफ। प्रश्न नंबर छब्बीस है, किसी गाड़ी के लिए आगमन सिग्नलों को कितने समय से पहले ऑफ नहीं किया जा सकता? इसका सही उत्तर है दस मिनट से पहले ऑफ नहीं किया जा सकता। प्रश्न नंबर सत्ताईस है, किसी गाड़ी स्टेशन पर आगमन के पश्चात डबल लाइन पर पीछे की ओर सभी पॉइंटों को विपरीत लाइन के लिए बदलना आवश्यक है। इसका सही उत्तर है हाँ। प्रश्न नंबर अट्ठाईस है, आईबीएस के होम सिग्नल को ऑन स्थिति में पार करने का प्राधिकार पिछले स्टेशन से मिलने पर उसे पार करते समय अधिकतम गति क्या होगी? इसका सही उत्तर है सामान्य गति। प्रश्न नंबर उनतीस है, किसी स्टेशन पर स्टार्टर सिग्नल रात के समय ऑफ स्थिति में हो परंतु उसकी बत्ती बुझी हुई हो तो लोको पायलट उसे कैसे पार करेगा? इसका सही उत्तर है टी थ्री टी तीन सौ उनहत्तर थ्री बी व प्रोसीड हाथ से। प्रश्न नंबर तीस है, आईबीएस का होम सिग्नल ऑन स्थिति में मिलने पर चालक गाड़ी खड़ी करके टेलीफोन पर कब बात करेगा? इसका सही उत्तर है उसी वक्त तुरंत बात करेगा। प्रश्न नंबर इकतीस है, किस स्टेशन पर गाड़ी आगमन के समय पॉइंट का मैनिंग आवश्यक है? इसका सही उत्तर है नाइट नॉन इंटरलॉक पेडीलॉक के द्वारा। प्रश्न नंबर बत्तीस है, आईबीएस का होम सिग्नल ऑन स्थिति में मिलने पर गाड़ी खड़ी करके टेलीफोन पर बात करने पर टेलीफोन यदि खराब हो तो उसे कितने समय के बाद ऑन स्थिति में पार करेगा? इसका सही उत्तर है जस्ट पाँच मिनट के बाद। प्रश्न नंबर तैंतीस है, आईबीएस का होम सिग्नल ऑन मिलने पर गाड़ी खड़ी करके टेलीफोन पर बात करने पर टेलीफोन यदि खराब हो तो लोको पायलट उस स्थिति में पार करके प्रतिबंधित गति से कहाँ तक चलेगा? इसका सही उत्तर है अगले स्टेशन के प्रथम रोक सिग्नल तक। प्रश्न नंबर चौंतीस, डेरीलिंग स्विच क्यों लगाया जाता है? आइसोलेशन के लिए। डेरीलिंग स्विच आइसोलेशन के लिए लगाया जाता है। प्रश्न नंबर पैंतीस है, स्कॉच ब्लॉक को किस उपयोग में लिया जाता है? इसका सही उत्तर है आइसोलेशन के लिए। स्कॉच ब्लॉक को आइसोलेशन के लिए लिया जाता है। प्रश्न नंबर छत्तीस है, ब्लॉक सेक्शन में धुंध कोहरा मिलने पर लोको पायलट गाड़ी को संपूर्ण ब्लॉक पद्धति में अधिकतम किस गति से चलाएगा? इसका सही उत्तर है साठ किलोमीटर प्रति घंटा। प्रश्न नंबर सैंतीस है, बैनर फ्लैग क्या है? Banner flag fix temporary danger signal है। प्रश्न नंबर अड़तीस है, शंट सिग्नल खराब होने पर उसे शंटिंग के दौरान ऑन स्थिति में पार करने के लिए कौन सा प्राधिकार जारी किया जाता है? इसका सही उत्तर है सादा मेमो।
प्रश्न नंबर उनतालीस है, ब्लॉक सेक्शन में गाड़ी की दुर्घटना हो जाने पर ब्रॉड गेज में पटाखे कितनी दूरी पर लगाए जाएंगे? इसका सही उत्तर है 600 से 1200 10 10 लगाए जाएंगे इतनी दूरी पर। प्रश्न नंबर चालीस है, तीन पटाखे फोड़ने के बाद चालक को प्रतिबंधित गति से कितनी दूर तक चलना चाहिए? तीन पटाखे फोड़ने के बाद चालक को डेढ़ किलोमीटर तक चलना चाहिए। प्रश्न नंबर इकतालीस है, शंटिंग के समय सक्षम रेल कर्मचारी हरी बत्ती ऊपर व नीचे हिला रहा हो तो लोको पायलट को क्या समझना चाहिए? दिखाने वाले से दूर हो जाओ। प्रश्न नंबर बयालीस है, स्टैंडर्ड थ्री इंटरलॉक सेक्शन की लूप लाइन से रनिंग थ्रू जाने वाली गाड़ी की अधिकतम गति कितनी होगी? इसका सही उत्तर है पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटा। प्रश्न नंबर तैंतालीस है, एक इन साढ़े आठ की टर्नआउट जिस पर कवर्ड स्विच लगा हो उस पर अधिकतम गति कितनी है? इसका सही उत्तर है पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटा। प्रश्न नंबर चौवालीस है, धुंध कोहरे के मौसम में फॉग सिग्नल मैन द्वारा पटाखे कहाँ लगाए जाएंगे? इसका सही उत्तर है प्रथम रोक सिग्नल के बाहर 270 मीटर पर प्लस 10 मीटर पर। प्रश्न नंबर पैंतालीस है, स्टेशन मास्टर को पिछले स्टेशन से किसी गाड़ी से हॉट एक्सल होने की सूचना प्राप्त हो तो वह उस गाड़ी को स्टेशन पर किस प्रकार की रिसीव करेगा? इसका सही उत्तर है बिना रोक मेन लाइन पर या बाहरी रोक सिग्नल पर रोक कर लूप लाइन पर। प्रश्न नंबर छियालीस है, पिछले स्टेशन से आ रही गाड़ी में हैंगिंग पार्ट्स को तो स्टेशन मास्टर क्या करेगा? इसका सही उत्तर है बाहरी रोक सिग्नल पर रोक कर सुरक्षित करेगा। प्रश्न नंबर सैंतालीस है, कॉलिंग ऑन सिग्नल ऑन स्थिति में मिलने पर चालक गाड़ी खड़ी करने के बाद किस गति से आगे बढ़ेगा? इसका सही उत्तर है सावधानी पूर्वक। प्रश्न नंबर अड़तालीस है, लाइन पर पटाखा फोड़ने के बाद चालक कितनी दूरी तक सावधानी पूर्वक चलना चाहिए? इसका सही उत्तर है डेढ़ किलोमीटर। प्रश्न नंबर उनचास है, खराब फेसिंग पॉइंट पर गाड़ी की अधिकतम गति क्या होती है? खराब फेसिंग पॉइंट पर गाड़ी की अधिकतम गति पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटा होती है। प्रश्न नंबर पचास है, पेट्रोल मेन ओवरयूड होने पर ब्लॉक सेक्शन में जाने वाली गाड़ी की गति क्या होगी? इसका सही उत्तर है दिन में चालीस किलोमीटर प्रति घंटा या रात में पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटा। प्रश्न नंबर इक्यावन है, स्थायी सिग्नल का स्थान बदलने पर कितने दिन तक सतर्कता आदेश जारी किया जाना चाहिए? इसका सही उत्तर है दस दिन तक। प्रश्न नंबर बावन है, नोटिस स्टेशन की जानकारी कहाँ से मिलेगी? इसका सही उत्तर है संचालन समय सारणी से। प्रश्न नंबर तिरपन है, ओवरहेड डॉक्यूमेंट के सेक्शन में दोष होने पर गाड़ी के लोको पायलट को दिन व रात में कितनी गति का सतर्कता आदेश जारी किया जाता है? इसका सही उत्तर है दिन में पैंतीस किलोमीटर प्रति घंटा या रात में बीस किलोमीटर प्रति घंटा। प्रश्न नंबर चौवन है, संशोधित इंटरलॉकिंग स्टैंडर्ड वन के स्टेशनों पर मेन लाइन के फेसिंग पॉइंट पर अधिकतम गति क्या होती है? इसका सही उत्तर है पचास किलोमीटर प्रति घंटा।
प्रश्न नंबर पचपन है, संशोधित इंटरलॉकिंग स्टैंडर्ड सेकंड के स्टेशनों पर मेन लाइन के फेसिंग पॉइंट पर अधिकतम गति क्या होती है? इसका सही उत्तर है 110 किलोमीटर प्रति घंटा। प्रश्न नंबर छप्पन है, संशोधित इंटरलॉकिंग स्टैंडर्ड थ्री के स्टेशनों पर मेन लाइन के फेसिंग पॉइंट पर अधिकतम गति क्या होती है? स्टैंडर्ड थ्री के स्टेशनों पर मेन लाइन की अधिकतम गति 140 किलोमीटर प्रति घंटा होती है। प्रश्न नंबर संतावन है, संशोधित इंटरलॉकिंग स्टैंडर्ड फोर के स्टेशन पर मेन लाइन के फेसिंग पॉइंट पर अधिकतम गति 160 किलोमीटर होती है। प्रश्न नंबर अंठावन है, लूप लाइन से गुजरते समय गाड़ी की अधिकतम गति 15 किलोमीटर प्रति घंटा होती है। प्रश्न नंबर उनसठ है, गाड़ी को ब्लॉक सेक्शन में से पुश बैक करते समय अधिकतम गति 8 किलोमीटर प्रति घंटा होती है। प्रश्न नंबर साठ है, ब्लॉक सेक्शन में इंजन का स्पीडोमीटर खराब हो जाने पर लोको पायलट को अपनी गाड़ी किस गति से चलाने चाहिए? इसका सही उत्तर है दस परसेंट कम करके। प्रश्न नंबर इकसठ है, गाड़ी का टेल लैंप क्या संकेत देता है? गाड़ी का टेल लैंप गाड़ी का पूर्ण होना संकेत देता है। प्रश्न नंबर बासठ है, स्थायी गति प्रतिबंध की सूचना कहाँ लिखी होती है? इसका सही उत्तर है संचालन समय सारणी में। प्रश्न नंबर तिरसठ है, अस्थायी गति प्रतिबंध की सूचना चालक को किस प्राधिकार पत्र के द्वारा दी जाती है? इसका सही उत्तर है सतर्कता आदेश के द्वारा। प्रश्न नंबर चौंसठ है, ब्लॉक सेक्शन में हेडलाइट फेल हो जाने पर ब्रॉड गेज में गाड़ी की अधिकतम गति क्या होगी? इसका सही उत्तर है चालीस किलोमीटर प्रति घंटा। प्रश्न नंबर पैंसठ है, ब्लॉक सेक्शन में इंजन की सीटी खराब हो जाने पर अधिकतम गति क्या होगी? इसका सही उत्तर है पच्चीस किलोमीटर प्रति घंटा। प्रश्न नंबर छियासठ है, खराब टेलिंग पॉइंट पर गाड़ी की अधिकतम गति कितनी होनी चाहिए? खराब टेलिंग पॉइंट पर गाड़ी की पचास किलोमीटर प्रति घंटा होनी चाहिए। प्रश्न नंबर सड़सठ है, मेन लाइन के खराब ट्रेलिंग पॉइंट पर गाड़ी की अधिकतम गति कितनी होनी चाहिए? मेन लाइन के खराब ट्रेलिंग पॉइंट पर गाड़ी की अधिकतम गति पचास किलोमीटर प्रति घंटा होनी चाहिए। प्रश्न नंबर अड़सठ है, इंटरलॉकिंग के कारण जिस स्टार्टर सिग्नल को शंटिंग के समय ऑन न किया जा सके तो उस लोको पायलट कैसे पार करेगा? हाथ सिग्नल पर। प्रश्न नंबर उनहत्तर है, शंटिंग के दौरान एडवांस्ड स्टार्टर सिग्नल को ऑन स्थिति में पार करने के लिए कौन सा प्राधिकार पत्र दिया जाएगा? इसका सही उत्तर है टी बाई एट आठ सौ छः। प्रश्न नंबर सत्तर है, स्टेशन से रनिंग थ्रू जाते समय स्टेशन मास्टर द्वारा ऑल राइट सिग्नल नहीं मिलाए जाने पर लोको पायलट क्या करेगा? इसका सही उत्तर है दो छोटी सीटी बजाएगा, सावधानी पूर्वक जाएगा और अगले ठहराव वाले स्टेशन पर सूचित करेगा। प्रश्न नंबर इकहत्तर है, बिना ब्रेकवान से चलने वाली मालगाड़ी पर दिन के समय अंतिम डिब्बे पर टेल बोर्ड नहीं लगा हो तो वह स्टेशन से कैसे गुजरेगी? इसका सही उत्तर है बीस किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से। प्रश्न नंबर बहत्तर है, बिना ब्रेकवान से चलने वाली मालगाड़ी पर दिन के समय टेल बोर्ड लगा हो तो वह स्टेशन से कैसे गुजरेगी? इसका सही उत्तर है सामान्य गति से। प्रश्न नंबर तिहत्तर है, बिना ब्रेकवान से चलने वाली मालगाड़ी टेल लैंप नहीं लगा हो तो वह ब्लॉक स्टेशन सेक्शन में से किस गति से चलेगी? इसका सही उत्तर है सामान्य गति से। प्रश्न नंबर चौहत्तर है, राजधानी एक्सप्रेस में अधिकतम कितने डेढ़ इंजन लगाए जा सकते हैं? इसका सही उत्तर है डेढ़ इंजन नहीं लगाए जा सकते हैं राजधानी एक्सप्रेस में।
प्रश्न नंबर पचहत्तर है, एक मालगाड़ी में अधिकतम कितने डेड इंजन लगाए जा सकते हैं? एक मालगाड़ी में अधिकतर दो डेड इंजन लगाए जा सकते हैं। प्रश्न नंबर छिहत्तर है, एक सवारी गाड़ी में अधिकतम कितने डेड इंजन लगाए जा सकते हैं? एक सवारी गाड़ी में अधिकतम एक डेड इंजन लगाए जा सकते हैं और एक मालगाड़ी में अधिकतम दो डेड इंजन लगाए जा सकते हैं। प्रश्न नंबर सतहत्तर है, फ्यूलिंग मार्क जाम हो जाने पर चालक गार्ड व स्टेशन मास्टर को सूचित करने के लिए कौन सी सीटी बजाएगा? इसका सही उत्तर है तीन लंबी सीटी बजाएगा। प्रश्न नंबर अठहत्तर है, पीछे का फॉलिंग मार्क जाम हो जाने पर गार्ड द्वारा गाड़ी को आगे बढ़ाने हेतु दिन के समय लोको पायलट को कैसा हाथ संकेत बताएगा? इसका सही उत्तर है सतर्कता से आगे बढ़ो। प्रश्न नंबर उन्नासी है, नॉन इंटरलॉक स्टेशन की मेन लाइन से रनिंग थ्रू गुजरने वाली गाड़ी की गति स्टेशन में प्रवेश के समय कितनी होगी? इसका सही उत्तर है पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटा। प्रश्न नंबर अस्सी है, स्टैंडर्ड वन इंटरलॉकिंग वाले स्टेशन पर मेन लाइन से रनिंग थ्रू गुजरने वाली गाड़ी की अधिकतम गति कितनी होगी? इसका सही उत्तर है पचास किलोमीटर प्रति घंटा। प्रश्न नंबर इक्यासी है, स्टेशन से गाड़ी को रवाना करने के लिए लोको पायलट द्वारा कौन सी सीटी बजाई जाएगी? इसका सही उत्तर है एक लंबी एक छोटी सीटी। प्रश्न नंबर बिरासी है, ब्लॉक सेक्शन से पुश बैक होकर पिछले स्टेशन की ओर जाने आने वाली गाड़ी को स्टेशन पर लेने के लिए कौन सा प्राधिकार पत्र दिया जाएगा? इसका सही उत्तर है टी बाई आठ सौ छः। प्रश्न नंबर तिरासी है, कोई गाड़ी स्टार्टर सिग्नल को से आगे बढ़कर गाड़ी खड़ी हो गई हो तो उस वही चलाने के लिए लोको पायलट को कौन सा प्राधिकार दिया जाएगा? इसका सही उत्तर है लिखित मेमो प्राधिकार पत्र। प्रश्न नंबर चौरासी है, ऐसे स्टेशन जहां एक से अधिक गेज हों वहां पेपर प्राधिकार जारी करते समय स्टेशन मास्टर द्वारा क्या सावधानी रखी जाएगी? इसका सही उत्तर है स्टेशन के साथ गेज की सील। प्रश्न नंबर पचासी है, स्टेशन से गुजरने वाली रनिंग थ्रू गाड़ी का पूर्ण आगमन स्टेशन मास्टर द्वारा कैसे सुनिश्चित किया जाएगा? इसका सही उत्तर है टेल लैंप या टेल बोर्ड देखकर। प्रश्न नंबर छियासी है, और उधर लाइन पर खड़ी लेने के लिए चालक को कौन सा प्राधिकार पत्र दिया जाता है? इसका सही उत्तर है टी बाई पाँच सौ नौ प्राधिकार पत्र दिया जाता है चालक को। प्रश्न नंबर सत्तासी है, अवरुद्ध लाइन पर गाड़ी खड़ी करने के लिए प्रथम रोक सिग्नल पर चालक को टी बाई पाँच सौ नौ का प्राधिकार मिलने के बाद वहां से आगे उस गाड़ी को कहाँ रोकने चाहिए? इसका सही उत्तर है जिस लाइन पर गाड़ी खड़ी हो जानी हो उसके फेसिंग पॉइंट पर। प्रश्न नंबर अट्ठासी है, बिना सिग्नल वाली लाइन पर गाड़ी लेने के लिए लोको पायलट को कौन से प्राधिकार पत्र पायलट द्वारा दिया जाता है? इसका सही उत्तर है टी बाई पाँच सौ दस। प्रश्न नंबर नवासी है, डबल लाइन स्टेशन की यार्ड की बिना सिग्नल वाली लाइन से गाड़ी रवाना करने के लिए चालक को कौन सा प्राधिकार देकर पायलट किया जाएगा? इसका सही उत्तर है टी बाई पाँच सौ ग्यारह।
प्रश्न नंबर नब्बे है, सवारी गाड़ी की शंटिंग करते समय इंजन को लोड पर जोड़ने से पूर्व लोड से कितना पहले खड़ा किया जाना चाहिए? इसका सही उत्तर है बीस मीटर पहले। प्रश्न नंबर इक्यानवे है, जिन लाइन पर पहले से कोई सवारी गाड़ी खड़ी हो और इमरजेंसी में उसी लाइन पर ऐसा इंजन रवाना रखना हो जिसका उस गाड़ी से कोई संबंध ना हो तो वह लोड से कम से कम कितनी दूरी रखा जाएगा? इसका सही उत्तर है पचास मीटर के परे दूरी पर रखा जाएगा। प्रश्न नंबर बानवे है, शंटिंग की अधिकतम गति कितनी होगी? शंटिंग की अधिकतम गति पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटा होगी। प्रश्न नंबर तिरानवे है, शंटिंग के दौरान रात के समय बत्ती का लाल कांच टूट जाने पर शंटिंग कार्य को कैसे रुकवाया जाएगा? इसका सही उत्तर है सफ़ेद बत्ती से। प्रश्न नंबर चौरानवे है, सवारी गाड़ी के खाली रैक की शंटिंग के दौरान अधिकतम गति कितनी होगी? सवारी गाड़ी के खाली रैक की शंटिंग के दौरान अधिकतम गति पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटा होगी। प्रश्न नंबर पंचानवे है, विस्फोटक माल से लदे हुए वैगन की शंटिंग के दौरान अधिकतम गति कितनी होगी? इसका सही उत्तर है आठ किलोमीटर प्रति घंटा। प्रश्न नंबर छियानवे है, यात्रियों से युक्त सवारी गाड़ी की शंटिंग के दौरान अधिकतम गति कितनी होगी? यात्रियों के युक्त सवारी गाड़ी की शंटिंग के दौरान अधिकतम गति आठ किलोमीटर प्रति घंटा होगी। प्रश्न नंबर संतानवे है, दुर्घटना के समय टी ए छः सौ दो के प्राधिकार पर जाने वाली सहायता गाड़ी के लिए लोको पायलट को कहां से कहां तक यात्रा करने की अनुमति है? इसका सही उत्तर है दुर्घटना स्थल एवं वापस प्रथम रोक सिग्नल तक। प्रश्न नंबर अंठानवे है, दुर्घटनाग्रस्त ब्लॉक सेक्शन में जाने वाली अप गाड़ी के चालक को कौन सा प्राधिकार पत्र दिया जाएगा? इसका सही उत्तर है टी बाई ए छः सौ दो प्राधिकार पत्र दिया जाएगा। प्रश्न नंबर निन्यानवे है, दुर्घटनाग्रस्त ब्लॉक सेक्शन में अधिकतम कितनी सहायता गाड़ी भेजी जा सकती है? इसका सही उत्तर है दो। प्रश्न नंबर सौ है, डबल लाइन पर पूर्ण संचार व्यवस्था भंग के समय एक गाड़ी जाने के बाद उसी दिशा से दूसरी गाड़ी कब चलाई जाएगी? जस्ट उसके तीस मिनट बाद। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग सौ प्रश्न ही रहने देते हैं और अगले वीडियो में सौ प्रश्न दिए जाएंगे, ऐसे पाँच सौ प्रश्न पूरे किए जाएंगे। तो वीडियो को शुरू से अंत तक देखने के लिए बहुत धन्यवाद। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।